हेलो दोस्तों, welcome back to PWOnlyIAS। जैसा कि आपको पता है, हम हर फ्राइडे एक इंपॉर्टेंट वीडियो डिस्कस करते हैं जिसमें इंपॉर्टेंट स्पीसीज के बारे में बात करते हैं। तो आज की हमारी तीन स्पीसीज रहने वाली है। एक तो देखो, एक नई डिस्कवरी हुई है गराड़ी की, ठीक है। गराड़ी करके एक फ्रूट होता है, उसकी एक और नई स्पीसी का पता पड़ा है। उसका कलर ये ग्रीन नहीं होता, उसका रेड कलर होता है। तो उसकी पूरी डिटेल हम समझेंगे क्या है वो नई स्पीसी। दूसरा हम समझेंगे इंडियन स्पॉटेड फ्रॉग के बारे में, और तीसरा हम समझेंगे कि भाई किस तरीके से मालाबार ट्री टॉड्स जो हैं उनको खतरा हो रहा है क्लाइमेट चेंज के चलते। तो यहाँ पर आपके सामने एक तो फ्रॉग है और एक आपका टॉड हो गया, तो इनके बीच का डिफरेंस भी है ना, वो भी हम समझेंगे। तो कुल मिलाकर के ये तीन स्पीसीज हैं। लास्ट में फिर आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया जाएगा और एक जो हमारा प्रीवियस वीडियो जो गया था पिछले हफ्ते का, उसका एक क्वेश्चन था, उसका आपको सोल्यूशन भी दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहने वाला है, तो बिल्कुल भी इस चीज़ में गलती ना करें, लापरवाही ना करें, आपके लिए बिल्कुल हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले आती है आपकी गराड़ी। गराड़ी की बात करें तो ये इसलिए न्यूज़ में है कि अभी तीन बॉटनी टीचर्स जो हैं वो महाराष्ट्र के, आप देखो भंडारा डिस्ट्रिक्ट का एक पर्टिकुलर रीजन है जहां पर फॉरेस्ट है जिसका नाम है अंबागाड़। अंबागाड़ फॉरेस्ट में जाते हैं। अगेन वही बॉटनिस्ट है, तो that means वहां पर जाकर के पेड़ों के बारे में इनकी रिसर्च की, तो उनको एक नई प्लांट स्पीसी मिली है जिसका नाम क्या दिया जा रहा है, यहाँ पर आप प्लांट स्पीसी मिली है जिसको लोकली गराड़ी बोल दिया जाता है और साइंटिफिकली उसको बोला जाता है क्लेस्टेंथस, क्लेस्टेंथस कॉलिनस जो स्पीसी है उसका एक सब स्पीसी देखने को मिला है। और ये जो नई सब स्पीसी मिली है इसका नाम क्या दिया है, ये देखो क्लेस्टेंथस तो एग्जिटिस रखा गया है, बाकी नाम दिया गया है दीक्षा भूमियाना। दीक्षा भूमि जो वर्ड है ये बेसिकली नागपुर की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है जिसका नाम है दीक्षा भूमि, वहां से ये नाम पिक किया गया है। तो बेसिकली ये अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट अपने आप में डिस्कवरी है। और इसका फल देखो आप, ब्रांचेस भी देखो आप, इनका रंग आपको रेड कलर दिखेगा, ठीक है। जो कॉमन गराड़ी मिलता है ना महाराष्ट्र वाले एरिया में, प्लूम है एक तरीके से, प्लूम की अपीयरेंस या आलू बुखारा आपने सुना होगा, राइट, वैसी अपीयरेंस है इसकी। तो कहने का मतलब ये अपने आप में एक नई डिस्कवरी आई है। वैसे अभी तक क्लिस्टेंथस कॉलिनस की अगर बात करें, कॉलिनियस प्लांट स्पीसीज की बात करें, तो टोटल 134 स्पीसीज का तो देखो पता था, अब ये वन थर्टी फिफ्थ का भी पता पड़ गया है। तो ओवरऑल तो हमें ये ध्यान रख लेना है कि 134 से बढ़कर 135 हो चुके हैं अगर हम क्लिस्टेंथस कॉलिनस प्लांट स्पीसी की बात करें। और इंडिया की आपसे कोई पूछे तो हमारे लिए आपको ये बता देना है कि इंडिया में अभी तक टोटल नाइन स्पीसीज का पता पड़ चुका है क्लिस्टेंथस स्पीसीज की अगर बात करें तो। और इनमें से ये छठी जो अभी लेटेस्ट का पता पड़ा है जिसका नाम हमने क्या देखा है, क्लिस्टेंथस दीक्षा भूमियाना, ये जो है ये छठी स्पीसी है जो कि एंडेमिक है। टोटल नौ मिल गई है इंडिया में, उनमें से ही ये सिक्स्थ है जो कि एंडेमिक है। एंडेमिक का मतलब ये यहीं पर आपको मेजरली मिलेगी और कहीं पर नहीं, ठीक है, यहाँ की लोकल है ये कह सकते हैं, ठीक है। मिला कहाँ है? महाराष्ट्र में जो नागपुर है, नागपुर के पास में भंडारा डिस्ट्रिक्ट है। मोटी अगर बात करें तो आप साउथ इंडिया में जाएंगे तो वहां पर यहाँ वाले ये एरिया में है ना, सेंट्रल इंडिया से थोड़ा सा साउथ की तरफ है ना, हल्का सा या मोर और लेस सेंट्रल इंडिया आप कंसिडर कर सकते हैं, यहाँ पर ये मिली है। अब ये जो नई स्पीसी मिली है ये देखो नॉर्मली मिलती है जो गराड़ी, उसका अपीयरेंस ग्रीन होता है और अभी जो मिली है वो रेड है, ये थोड़ा सा डिफरेंस है। इसके अलावा ये जो क्लिस्टेंथस दक्षिण भूमियाना दीक्षा भूमियाना की बात करें तो इसकी फ्लावरिंग स्टार्ट होता है, हो, होती है नॉर्मली फरवरी से जुलाई के बीच में, और फिर वही फ्लावर फिर आपको पता है फ्रूट में कन्वर्ट हो ही जाता है, राइट। ये जनरली आपको हिली और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट एरिया में मिलेगा, और वो भी मेजरली कौन सा एरिया, एंडेमिक बोला ना हमने, एंडेमिक मतलब लोकल, यहीं पर जो अंबागढ़ फॉरेस्ट है ना, यहीं पर आपको मेजरली मिल जाएगा। अंबागढ़ फॉरेस्ट एरिया कहाँ पर है भाई, ध्यान रख लेना, भंडारा डिस्ट्रिक्ट आपका महाराष्ट्र में। ये क्वेश्चन कई बार मैच द फॉलोइंग में आ जाता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक। सेकंड पे चलते हैं, इंडियन पेंटेड फ्रॉग। देखो हुआ क्या है कि श्रीलंका में जनरली ये मिलता है, श्रीलंका, इंडिया, बांग्लादेश, इन कंट्रीज में। तो ये जो इंडियन पेंटेड फ्रॉग है इसका दूसरा नाम है श्रीलंकन बुल फ्रॉग भी बोल देते हैं इसको। इसको पेंटेड पेंटेड गोल बुलर फ्रॉग भी बोल दिया जाता है। तो अभी क्या है लेटेस्ट, देखो हमारा जो तेलंगाना स्टेट है ना, वहां पर एक टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है कंवल टाइगर रिजर्व, वहां पर इसकी प्रेजेंस देखी गई है। तो बेसिकली ये किस स्पीसी से एसोसिएटेड कंसिडर किया जाता है इंडियन पेंटेड फ्रॉग? ये देखो इसका नाम है, जिस स्पीसी से एसोसिएटेड है उसका नाम है काउला पुलचेरा। ये जनरली आपको श्रीलंका, बांग्लादेश, वेस्टर्न घाट्स ऑफ इंडिया इनमें मिल जाता है और कुछ ईस्टर्न इंडिया में भी देखने को मिल जाता है। मेजरली अगर बात करें तो ये ह्यूमिड क्लाइमेट में इजीली आपकी इसकी प्रेजेंस देखने को मिल जाएगी।
ये एक यूनिक एम्फीबियन है, दैट मींस पानी में और जमीन में आराम से सर्वाइव कर सकता है। फैमिली इसकी है माइक्रोहाइलिडाई फैमिली, राइट। इस स्पीसी की बात करें तो ये इसकी जो स्किन है स्मूथ होती है, बॉडी आप देखो किस तरीके से राउंडेड है और कलरेशन भी बड़े यूनिक होते हैं। इनके अंदर आपको लाइट कलर की अपीयरेंस अलग से दिखेगी, जिनमें majorly yellow and orange colour है ना, वो इनको यूनिक लुक देता है। इसके अलावा ये एग्रीकल्चरल लैंड, मैंने कहा अभी ये ड्राई और थोड़ा सा ह्यूमिड क्लाइमेटिक कंडीशन में आराम से सर्वाइव कर जाते हैं। तो एग्रीकल्चरल लैंड देख लो, टेम्परेरी वाटर जैसे कि पॉन्ड्स, डिच, कोई खड्डे में पानी भरा है तो वहां पर भी इजीली देखने को मिल जाते हैं। और देखा जाए तो ये फ्रॉग बहुत ही रेयर है। प्रीवियसली इसको तेलंगाना में ही देखा गया था, आदिलाबाद और मेडक वाले एरिया में। कहने का मतलब ये कवल टाइगर रिजर्व में पहली बार तेलंगाना में नहीं देखा गया है, तेलंगाना में पहले भी देखा गया है, बट कवल टाइगर रिजर्व में पहली बार देखा गया है। ये आपको इसके कैमोफ्लेज से क्लियर हो रहा होगा किस तरीके से चितकबरा है। ये डे टाइम पर अपनी एक्टिविटीज में एक्टिव नहीं होता, ये नॉक्टर्नल है, नाइट के समय एक्टिव होता है, जिससे कि इसको अपने प्रीडेटर से प्रोटेक्शन मिल जाए। क्लियर है? इसके अलावा फ्रॉग एंड टॉड्स में हमें डिफरेंस पता होना चाहिए। फ्रॉग देखो इस तरीके से लंबे होते हैं और ये जंप भी बहुत लंबी लेते हैं। वहीं पर टॉड की अगर बात करें थोड़ी हैवी बॉडी होती है इनकी और मूव भी करते हैं तो थोड़ा रेंग करके करना होता है, ठीक है। जनरली हमारे आसपास में पानी जब भर जाता है तो वो जो आवाजें आती है ना, वो टॉड ही होते हैं बेसिकली, है ना। इनकी अपीयरेंस देख लो, स्मूथ स्किन है फ्रॉग की, नोज है वो पॉइंटी होती है, एथलीट बॉडी है, मतलब लग रहा है ना किस तरीके से कि जंप करके पता नहीं कितना आगे चला जाएगा। लंबे पाँव होते हैं, कलर इनका ब्राइट होता है, मूवमेंट होप होता है, होप, होप मूवमेंट मतलब बहुत ऊंची जंप ले लेकर के ही आगे बढ़ते हैं, क्रॉल। और इधर जबकि टॉड है वो क्रॉल करते हैं। इनका कलर भी डल दिखेगा और इनकी बॉडी कैसी रहेगी, मोटी और थोड़ी सी गोल गोल सी रहेगी, है ना, एकदम यूं आलसी से दिखेंगे ये टॉड जो होते हैं। इधर ये बड़े गजब के एक्टिव दिखेंगे। इनका नोज है वो ब्रॉड है, पैर थोड़े छोटे हैं, स्किन थोड़ी बम्पी है। ये सारा अपीयरेंस से आपको आइडिया लग ही जाएगा फ्रॉग एंड टॉड के बीच के डिफरेंस का। अब इंडियन पेंटेड फ्रॉग की अगर बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम है अपर डॉन टॉप्रोबोनिकस। अपर डॉन टॉप्रोबोनिकस इसका साइंटिफिक नेम है। अभी जो मिला है ये कवल टाइगर रिजर्व यहाँ पर आपका तेलंगाना में, इसमें कोई डाउट आपको रहना नहीं चाहिए। ये आपको 1300 मीटर तक की हाइट तक की पहाड़ियों पर भी देखने को मिल जाएगा और इसकी लेंथ है ना ये साढ़े सात सेंटीमीटर तक भी खिंच जाती है, राइट। इसके अलावा इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है कलर जो अपीयरेंस है, जो हमने ऑलरेडी देख ही लिया। इसकी बॉडी पे आपको ब्राइट कलर देखने को मिल जाएंगे, ऑरेंज एंड येलो। इसके अलावा देखा जाए तो इनको एक सब स्पीसी के तौर पे भी देखा जाता है। कौन सी मेन स्पीसी है जो हमने देखी ना, मैंने बता दिया आपको उस न्यूज़पेपर के क्लिप से ही, वो, वो पर्टिकुलर जो क्रॉप की हुई इमेज है, क्या नाम है, कुओला कालूओला पछेरा, ठीक है, वहां से उसका पुलशेरा, पुलशेरा पछेरा नहीं पुलशेरा, उसी से एसोसिएटेड आपको ये दिखेगा। आईयूसीएन में ये लीस्ट कंसर्न्ड कैटेगरी में है और मिलेगा कहाँ कहाँ पर, ये आप देख सकते हो। साउथ इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इसकी प्रेजेंस दिख जाएगी, जिसमें Nepal, Bangladesh, south and eastern India और श्रीलंका, इसमें इनकी प्रेजेंस इनकी देखने को मिल जाएगी इंडियन पेंटेड फ्रॉग की। अब हम आ जाते हैं मालाबार टॉड ट्री पे, ट्री टॉड पे। इनकी बात करें तो इनके लिए एक रीसेंट स्टडी पब्लिश होती है, कहा गया कि एमटीटीज जो हैं इनकी प्रेजेंस जो वेस्टर्न घाट में अभी देखी जा रही है उनकी संख्या मोटी मोटी 2080 आते आते 68%, 68.7% तक रिड्यूस हो जाएगी और इसका मेन कारण है क्लाइमेट चेंज। तो इसके बारे में भी थोड़ा हम जान लेते हैं। ये मालाबार ट्री टॉड है, नाम से पता पड़ रहा है, तो वेस्टर्न घाट में आपको ज्यादातर प्रेजेंस इसकी देखने को मिलेगी। ये अर्बोरियल स्पीसी है, दैट मींस ये ज्यादातर हवा में पेड़ों पर रहना पसंद करते हैं। सबसे पहले इनकी डिस्कवरी 1876 में हुई थी, पर उसके बाद में मान लिया खत्म हो गए। दोबारा से फिर इनकी रीडिस्कवरी हुई 1980 में, इसका मतलब अभी ये प्रेजेंट है। अब दूसरी बात, एक बार खत्म होकर दोबारा दिख रहे हैं, इसका मतलब खतरा भी इनको ज्यादा है, तो एंडेंजर्ड कैटेगरी में भी इनको डाला हुआ है। खतरा क्या है भाई? क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा खतरा, हैबिटाट फ्रेगमेंटेशन, पोल्यूशन और बीमारियां, ये कुछ इनके खतरे हैं। अच्छा, मेजरली ये कहां पर मिलते हैं? एंडेमिक है ये वेस्टर्न घाट के, इसका मतलब आपको मेजरली वेस्टर्न घाट वाले एरिया में ही इनकी प्रेजेंस मिलेगी। इसके अलावा देखा जाए तो यहां पर जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज बढ़ रहा है वैसे वैसे ये जो मालाबार ट्री टॉड है ये शिफ्ट कर रहे हैं सेंट्रल एरिया से साउथ वेस्टर्न घाट्स में। इसका मतलब इनकी शिफ्टिंग का जो का, काम है वो यहाँ से शिफ्ट होते होते अब ये नीचे की तरफ आ रहे हैं ज्यादा क्लाइमेट चेंज के चलते। ये भी देखो आपको नॉक्टर्नल ही मिलेंगे, नाइट के समय ही निकलेंगे और जनरली ये स्मॉल इंसेक्ट्स और छोटी मोटी कीड़े मकोड़े खा करके सर्वाइव करते हैं। और अगर बात करें तो ये ज़्यादातर अपने आप को हाइड करके रखते हैं पेड़ों की पत्तियों के बीच में, और कई बार पेड़ों के जो तने पे कुछ क्रिवाइसेस होते हैं, क्रैक्स होते हैं ना, उन दरारों में भी रह करके सर्वाइव करते हैं, क्योंकि इनका टारगेट ये है कि कैसे भी करके प्रेडेटर से भी बचा जा सके। आयुषियन का मैंने आपको बता दिया, ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है। इसके अलावा आपके लिए पिछला जो क्वेश्चन था उसका आंसर आपके सामने स्क्रीन पर है कि भाई सीधी बात है, इनमें से बर्ड कौन सा नहीं है, तो ज्यादातर ने सही आंसर दिया था इसका गोल्डन माशीर, ये एक फिश है, ठीक है। इसके अलावा आपके लिए क्वेश्चन आपकी बार ये है कि आपको ये बताना है कि तीन एनिमल्स हैं, इन तीनों एनिमल्स में से कौन सा ऐसा है जो कि अपने आप को बिल्कुल रोल कर देता है जब भी इनको खतरा महसूस होता है तो प्रेडेटर से बचने के लिए। आपको आंसर देना है ए बी सी डी में से।
ठीक है, जो भी आंसर सही देगा उसको मैं, अ, लाइक क्लिक कर दूंगा, तो ऐसे में बिल्कुल भी चूके नहीं आंसर देने से। अब देखो आप, आप अपनी बात कमेंट बॉक्स में रखें, उससे पहले एक, उसके साथ साथ में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात भी है कि आप अगर सेल्फ स्टडी के बेसिस पे अपनी स्टडी कर रहे हैं तो IDMP Self Study Program 2025 है, वो PW OnlyIAS की तरफ से रन कराया जा रहा है, जिसमें क्या हो रहा है, हम एमसीक्यूज की और साथ में मेंस आंसर राइटिंग और आपका मेंस आंसर राइटिंग में ऐसे इनकी भी तैयारी अच्छे से करा रहे हैं। अभी जो फेज है आपका सेकंड फेज स्टार्ट हो गया है। अब फेजेस की बात करें तो आईडीएमपी में आप देखो फेज फर्स्ट है वो 20 अगस्त से 10 नवंबर तक चलेगा, जो 20 अगस्त से आपका स्टार्ट हो गया। दूसरा फेज आपका स्टार्ट हो जाएगा 11 नवंबर से 25 जनवरी तक। तीसरा फेज आपका चलेगा 1 फरवरी से 16 फरवरी और 23 फरवरी से 11 मई तक आपका चलेगा 2025 में चौथा फेज। फिर उसके बाद में तब तक आपके प्रीलिम्स होकर के आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद में आपका फाइनल या पांचवा जो फेज है वो डिसाइड कर लिया जाएगा। अब आप यहां पर देख सकते हैं कि प्रीलिम्स आपका सीसेट, उसमें मेंस और एसे राइटिंग सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है। इसके बेसिस पर आप अपनी सेल्फ स्टडी को अच्छा पुश दे पाएंगे। तो I hope आप इसको आपको इस वीडियो में एक अच्छी इंफॉर्मेशन मिली होगी, प्लस ये आईडीएमपी प्रोग्राम आपके लिए रेलेवेंट है तो प्लीज इसको ज्वाइन करिए। ओके, तो इस वीडियो में देखो दोस्तों इतना ही था। एक और वीडियो के साथ में नेक्स्ट हफ्ते मिलेंगे नई हमारी 3 से 4 इंपॉर्टेंट स्पीसीज को लेकर के। ओके, ये वो स्पीसीज है जो रिसेंटली हमारे सामने न्यूज में रही है। Okay, thank you very much for watching this video.